तो स्ट्रीमिंग वॉर्स के एक नए एपिसोड में आपका बहुत स्वागत है। तो पिछली कुछ वीडियोस में मैंने बात करी थी कि कैसे इंडिया में ओटीटी स्ट्रीमिंग सर्विसेज को मर्ज करके भीड़ कम करनी चाहिए और लगता है ओटीटी वाले बात को सीरियसली ले गए। वेल, इसका अपडेट तो बहुत पहले आ गया था, लेकिन तब मुझे बाद में इतना तुक नहीं लगा तो मैंने कवर नहीं किया। लेकिन अब ये कंफर्म हो चुका है कि अपना अमेज़न खरीदने जा रहा है MX Player को टाइम्स इंटरनेट से। MX Player का तो आपको पता ही है, ये कोरिया का एक वीडियो प्लेयर था जो काफी पॉपुलर था। जब नया लॉन्च हुआ था तब मेरे फोन में था, छोटे से एंड्रॉइड फोन में।
लेकिन
समय के साथ ये एक एड बेस्ड स्ट्रीमिंग सर्विस बन गया। लेकिन समय के साथ ये एक एड बेस्ड स्ट्रीमिंग सर्विस बन गया जो अपनी आश्रम जैसी सीरीज के लिए काफी पॉपुलर है। लेकिन 2019 में Times Internet, Times Internet actually में पेरेंट कंपनी है टाइम्स ऑफ इंडिया की, इकोनॉमिक टाइम्स की, टाइम्स प्राइम और गाना जैसे ऐप और MX Player भी। 2019 में टाइम्स इंटरनेट ने हजार करोड़ में MX Player को परचेज कर लिया, क्योंकि ये नया होते ही काफी पॉपुलर था और काफी इंगेजमेंट प्राप्त कर रहा था, मतलब करोड़ों व्यूज। इनका AVOD based streaming service plan काफी अच्छा था, लेकिन इन्होंने एक के बाद एक गलतियां करनी चालू कर दी, तो हम यहाँ पे आ गए कि अब इसको 400 करोड़ में बेचा जा रहा है अमेज़न को। सही सुना है तुमने, कान नहीं बज रहे तुम्हारे। 2019 में टाइम्स इंटरनेट ने हजार करोड़ में खरीदा था MX Player को, लेकिन अब 2023 में 400 करोड़ में बेच रहा है अमेज़न को। अब आप कहोगे कि अगर MX Player इतना नुकसान कमा रहा है तो इससे अमेज़न को क्या फायदा? तो देखो भैया, अमेज़न को अगर कोई फायदा नहीं है तो कोई नुकसान भी नहीं है, बस एक हेल्दी इन्वेस्टमेंट है। मतलब इंडिया के ओटीटी शेयर में किसको एक बाइट नहीं चाहिए। देखो इससे Prime Video पे तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, Prime Video वैसा ही रहेगा, वो तो उनका एड बेस्ड स्ट्रीमिंग सर्विस नहीं है। लेकिन अमेज़न यहाँ पे अपनी एड बेस्ड स्ट्रीमिंग सर्विस को स्ट्रॉन्ग बनाना चाहता है। अमेज़न के पास ऑलरेडी मिनी टीवी करके है। मिनी टीवी की प्रॉब्लम यह है उसका खुद का कोई ऐप नहीं है, वो बल्कि अमेज़न ऐप में ही इंक्लूडेड है, जो कि काफी चीप और हैवी एक्सपीरियंस है यूजर्स के लिए, जो मजा नहीं देती। लेकिन अब इनके पास अपॉर्चुनिटी है मिनी टीवी के कंटेंट को एक बेटर प्लेस देने की, जो कि है MX Player, जो कि खुद में ही एक अच्छा प्लेटफॉर्म है। ऑब्वियसली या तो दोनों को मर्ज किया जा सकता है या सिर्फ MX Player ही रखा जाएगा जिस पे सारा कंटेंट आ जाएगा मिनी टीवी का। ऑब्वियसली वो हो जाएगा MX Player by Amazon, जैसे कि व्हाट्सएप का होता है बाय मेटा। या इसको फ्री भी बनाया जा सकता है। अगर आपको फ्री का नहीं पता तो बता दूं, अमेरिका में अमेज़न की स्ट्रीमिंग सर्विस है फ्री, जो कि Prime Video की ही ब्रांच टाइप है, लेकिन आपको वहां पे फ्री में मूवीज देखने को मिलती है। तो MX Player भी इंडिया में वैसा ही काम करेगा जैसे फ्री करता है अमेरिका में, आपको फ्री में मूवीज मिलेगी। और एमएक्स का कंटेंट खोल के देखो तो काफी अच्छा है, जहाँ पे आपको अच्छी खासी इंग्लिश मूवीज मिल जाएंगी, कोरियन ड्रामास मिल जाएंगे और अपनी देसी ऑडियंस के लिए हिंदी कंटेंट तो भर भर के। और हाँ, ये डील कंप्लीट हो जाएगी 28 मई को, यानी 28 मई से अमेज़न के पास पूरी तरह से MX Player का कंट्रोल आ जाएगा। मई 28 तक ये अभी टाइम्स इंटरनेट का ही पार्ट रहने वाला है MX Player। पर आप बताओ यार, अमेज़न से आपकी कैसी एक्सपेक्टेशंस है? देखो मेरी थोड़ी थोड़ी सी एक्सपेक्टेशंस है कि Prime Video का थोड़ा बहुत कंटेंट मिल जाए तो मजा आ जाए, पर ऐसा होगा नहीं। सब्सक्राइब कर।